नमस्कार, अपन jharkhand में आपका स्वागत है और मैं करिश्मा आपके साथ। बात Ranchi में jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ विधायक और मंत्री चंपई सोरेन के आवास पर पार्टी की संविधान संशोधन समिति और राजनीतिक प्रतिवेदन बैठक हुई। बता दें कि JMM के महाधिवेशन से पहले अलग-अलग कमेटियां की बैठक होती है, जिसमें उन कमेटियों में अगर कोई संशोधन है तब कमेटियां की तरफ से महाधिवेशन में संशोधन की मंजूरी दी जाती है। अगर कोई संशोधन की जरूरत नहीं है तब भी कमेटी की तरफ से रिपोर्ट दी जाती है कि कोई संशोधन नहीं है। इस बैठक का अपना महत्व है। कारण है कि राजनीतिक प्रस्ताव और कार्यक्रम इस बैठक में तय किया जाता है। तय होने के बाद JMM के कार्यकारी अध्यक्ष और अध्यक्ष के पास यह प्रस्ताव रखा जाता है कि वहां से पास होने के बाद अधिवेशन में वह प्रस्ताव रखा जाएगा। यह अधिवेशन jharkhand मुक्ति मोर्चा पार्टी के हर तीन साल के बाद रखा जाता है, जहां संविधान में संशोधन का प्रस्ताव भी पास कराया जाता है। दरअसल 18 दिसंबर को JMM का महाधिवेशन Ranchi के सोहराई भवन में आयोजित होना है। उसी को लेकर यह बैठक हुई और बैठक में मुख्य रूप से परिवहन मंत्री चंपई सोरेन, पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर, महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य, विनोद पांडे और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो भी शामिल हुए। लेकिन इस बैठक में सीता सोरेन उपस्थित, बता दें कि अनुपस्थित रही, यानी उपस्थित सीता सोरेन नहीं रही।
महाधिवेशन के पहले ये कमेटियां बनती है और उन कमेटियों में अगर कोई संशोधन है, अगर कार्यक्रम है जो आगे हम लोगों को करना है, उसका स्वरूप क्या होगा, और कोई संशोधन अगर संविधान में है तो वो महाधिवेशन ही होता है जहां पर हम संशोधन कर सकते हैं, उसके अलावा कहीं पे नहीं कर सकते हैं। तो ये पार्टी का जो महाधिवेशन है प्रत्येक तीन वर्ष के बाद किया जाता है। तो इसलिए पार्टी महसूस करती है कि अगर कोई संशोधन है तो उस संशोधन को यहाँ पर लाया जाए, जिसकी, जिससे कि संविधान में संशोधन किया जा सके, और अगर संशोधन नहीं है तो फिर ये कमेटी रिपोर्ट देती है कि कोई भी संशोधन नहीं है, तो ये महाधिवेशन फिर उसको पास करता है।
और अधिक जानकारी के लिए Ranchi से हमारे संवाददाता नैयर हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव चैट पे। नैयर, देखिए आगामी 18 दिसंबर को JMM का महाधिवेशन होना है Ranchi में, और सबसे पहले तो जानना चाहेंगे इसको लेकर एक JMM पार्टी ने एक बैठक बुलाई और इस संविधान संशोधन की बैठक का महत्व क्या है और मुख्य उद्देश्य क्या है, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे, फिर आगे तमाम सवालों आपसे जानकारी लेंगे।
देखिए, jharkhand मुक्ति मोर्चा का महाअधिवेशन जो है वो 18 दिसंबर को तय है और इसको लेकर जो JMM के जो इंटरनल जो पार्टी के जो नेता और कार्यकर्ता जो है वो पूरी तरह से उस अधिवेशन में शामिल होना चाहते हैं और इससे पहले एक मीटिंग भी तय की जाती है जिसमें संवैधानिक संशोधन अगर हो तो जो नेता के जो वरिष्ठ जो पार्टी के जो वरिष्ठ नेता है वो बैठकर बातचीत करते हैं कि पार्टी का और क्या चाहिए, राजनीतिक अगर परिदेश में अगर इसका स्क्रिप्ट चेंज करना है तो उ, उस चीज़ के बारे में भी बातचीत होती है।
जी। जी।
और महाधिवेशन से पहले ये संवैधानिक संशोधन जैसे पार्टी ने अगर कोई आ, अपना जो एजेंडा रखा है उसमें अगर संशोधन करना चाहती है तो वो तय किया जाता है।
जी।
अगर इसमें अगर सहमति अगर बन जाती है तो वो कार्यकारी कार्यकारी अध्यक्ष जो हेमंत सोरेन है उनके पास जाएगी, उसके पास जो अध्यक्ष है गुरुजी उनके पास जाएगी।
जी।
उन दोनों के बाद पास होने के बाद महाधिवेशन में उस संशोधन को रखा जाता है और उसे पास किया जाता है।
जी।
हालांकि ये, ये पार्टी का अपना इंटरनल एजेंडा है और इसी एजेंडे के तहत JMM हर तीन साल में महाधिवेशन आयोजित करती है, जिससे पार्टी की जो खामियां हैं या कुछ अगर गलती रह गई है उसमें उस पर भी बातचीत होती है और उस पर चर्चा भी की जाती है।
जी। जी।
अगर उसमें संशोधन करने की जरूरत पड़े तो इससे पहले एक मीटिंग करने के मीटिंग करने की ए, होती JMM की अपनी एक इंटरनल।
आप जी। आ, बिल्कुल नहीं है। क्या लगता है इस महाधिवेशन की अगर हम बात करें तो क्या इस महाधिवेशन में JMM पार्टी संविधान में संशोधन होगा, क्या लगता है?
देखिए, ये अभी जो अभी बैठक चल रही है उसी विषय विषय पर अभी चर्चा हुई है।
जी।
हालांकि ये पार्टी का अपना इंटरनल मामला है, क्योंकि जो इंटरनल मामला है उसमें पार्टी के जो नेता है या कार्य, जो उसके कार्यकर्ता है उन, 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 उन्हीं तक वो पूरी तरह से सीमित रहती है।
जी।
तो उनमें पार्टी के अंदर क्या खामी है, क्या अंतरकला है, वो वो सब पर भी चर्चा होती है।
जी।
हालांकि सबसे बड़ा इसमें इस बैठक में सीता सोरेन सोरेन को भी उपस्थित होना था, लेकिन किसी कारणवश पार्टी के द्वारा बताया गया कि वो लेट पहुंचेगी, लेकिन अभी तक से वो शामिल नहीं है।
जी। जी।
तो पार्टी में कहीं ना कहीं अंतर्कला है जिसे आज पहली बैठक में यह देखा जा सकता है, क्योंकि सीता सोरेन पूरी तरह से अनुपस्थित रही।
जी। जी।
हालांकि जो JMM के प्रवक्ता उन्होंने कहा कि वो लंच के बाद आएगी, लेकिन अभी तक से वो बैठक में नहीं आई।
जी।
और उसके बाद ये पूछा गया कि अगर वो सीता सोरेन नहीं आता आ, नहीं आती है तो क्या माना जाएगा कि वो संतुष्ट नहीं है पार्टी से? तो उसने तो जो JMM के प्रवक्ता उन्होंने साफ कहा कि अगर उस, उन्हें कुछ संशोधन करने का विषय अगर उन्हें कुछ संशोधन लगे तो वो पार्टी को लिखित भी दे सकती है।
जी। जी।
तो हम कह सकते हैं कि एक पूरी तरह से इंटरनल, पूरा इंटरनल ये है JMM का जो संशोधन की करना करना अगर चाहती है तो वरिष्ठ नेताओं से बातचीत करती है उसको पास कराने का।
जी। बिल्कुल, कहने के जिस तरह से सीता सोरेन इस बैठक में अनुपस्थित रहे तो कहने के JMM के अंदर जो अंतरकला है वो सामने नजर आ रही है। फिलहाल चलिए नैयर, तमाम बातचीत के लिए आपका शुक्रिया।